तो Godzilla x Kong movie में एक सीन ने बंदी को रातों दिन सोने नहीं दिया और वो सीन था इस ब्रिज वाला सेक्शन, जहां कोंग एंड सू को एक टाइटन के स्केलेटन को पुल की तरह यूज करके एक खाई को पार कर रही थी। वहां उसके स्केलेटन का आकार इतना बड़ा था कि उसके सामने अपना कोंग भी चींटी लग रहा था। अब इस बड़े से स्केलेटन को लेकर कई यूट्यूबर, कई फैंस के दिमाग में ये थ्योरी आ रही है कि ये स्केलेटन ही इतना बड़ा है तो उसे मारने वाला कितना बड़ा होगा एंड वो कौन होगा, आखिर ये मरा कैसे होगा। इस मूवी में ये सारे सवाल फैंस के दिमाग में एक अलग ही बाउंड्री सेट कर रहे हैं बिड़ू। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि ये बड़ा टाइटन आखिर कौन हो सकता है। बहुत लोगों का मानना ये है कि ये टाइटन टाइटनस मांडा होगा, बट ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि टाइटनस मांडा या मानुडा का ऑफिशियल बॉडी हाइट 200 मीटर बताया गया है, जो हिसाब लगाएं तो फीट में 656 फीट होगा, जहां इस मूवी में कोंग की हाइट 337 फीट थी। इस सीन के हिसाब से ये बड़ा टाइटन कोंग से 90 टाइम बड़ा है, तो उसके मुताबिक उसका लेंथ लगभग लगभग 30,330 होगा। तो वेल मुंडी में थोड़ा सा जांच पड़ताल करने के बाद मेरे पास दो आंसर हैं। पहला ये है कि ये टाइटन कोई होलो अर्थ का एक्वाटिक एनिमल होगा जिनके स्पेसीज प्रोबेबली आज के टाइटन से भी बहुत पहले हुआ करते थे, लेकिन ये मोनार्क वाले जैसे कहते रहते हैं कि होलो अर्थ हमारी धरती जैसी है, तो अगर ऐसा थोड़ा सा भी हुआ ना तो डेफिनेटली टाइम के साथ यहाँ का इकोसिस्टम भी चेंज हुआ होगा। मतलब जिस जगह पहले समुंदर हुआ करता था तो वहाँ पे अब माउंटेन टॉप्स हैं। वेल इस स्केलेटन को देख के ये लग रहा है कि ये सीधा जॉइंट सरपेंट या वेल एक ड्रैगन हो सकता है जो कि प्राइमोर्डियल एज में एग्जिस्ट किया करते थे। और सबसे भयंकर बात यह है कि अगर ये इतना बड़ा है तो इमेजिन करो इसे मारने वाला कितना बड़ा होगा। तो सुनिए डायरेक्टर साहब, गॉडजिला और कोंग को जिम विम ज्वाइन करवा के उनके डोले वोले बनवा दो, क्योंकि ऐसा एक भी जिंदा हुआ ना तो ये शायद जिंदा नहीं बचेंगे। आपने भी गॉडजिला x Kong movie देखी है? अगर नहीं देखी है तो देखो यार, कतई फाड़ू है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार।